सबी दर्शकों को नमस्कार आएए देखते हैं एक एपरल से चार एपरल दो हजार तैईस में कैसा रहेगा मौसम तो आप देख रहे हैं भारतिय मौसम विभाग के अनुसार जम्मू कश्मीर हिमाचल प्रदेश और हर्याना चंडिगट देली कुछ हिस्सा पश्मी राजस्तान और उत्राखंड में एक तारीक को होगी बारिश पंजाब में भी ये बहुत तेज हवाए चलेंगी बारिश इसका डिटेल अभी हम बताएंगे आपको तो ये भारतिय मौसम विभाग चंडिगट के अनुसार एक बज़े बोलिटन है दो तरीक को मौसम साफ रहेगा जबकि तीन तरीक को आप मांचितर में देख रहे हैं जम्मू कश्मीर हिमाचल प्रदेश उसके बाद अगर हम बात करें तो पंजाब हरियाना चंडिगट ड और अब आप देख रहे हैं पंजाब में भी बादल काफी चाहे रहेंगे तीज हवाई चलेंगी यलो वार्निंग है ये पच्चमी राजस्तान में भी थंडर स्टॉम एंड लाइटनिंग रहेगी उसके बाद पूरी राजस्तान में भी बारिश की काफी संभावना है ये भारतिय मौसम भीभाग चंडीगड के अनुसार है आज एक बज़े बुलिटन जारी किया गया है और पच्चमी उत्र प्रदेश में भी बारिश और थंडर स्टॉम और लाइटनिंग रहेगी पच्चमी उत्र प्रदेश के बाद अगर हम बात करें तो इस्त मध्य प्रद संभावना है बात करते हैं इसके बाद हम चार तारीख की तो अगले मांचितर में आप देख रहे हैं कि चार तारीख को जमू कश्मीर और फिर हिमाचल प्रदेश कुछ बाग होंगे पंजाब के उसके बाद आप देखिए पंजाब के बाद हरयाना चंडीगर डली साथ मे है आपका ये पश्चमी उत्र प्रदेश बेस्टन यूपी इसमें भी थंडर स्टॉम और लाइटनिंग तेज हमाई चलेंगी गरच चमक के साथ रहेगा मौसम और पश्चमी उत्र प्रदेश के बाद अगर हम देखें तो हिमाचल प्रदेश में भी इसी प्रकार का है अब हम डिटेल में देखते हैं पंजाब और हरैना का किस प्रकार रहेगा मौसम एक से चार अपरेल तक ये जानकारी भारतिये मौसम विभाग चंडिगर ने दी है कि एक तारीक से चार अपरेल तक किस प्रकार रहेगा मौसम तो हम देख रहे हैं कि वार्निंग जो चेत मरसर साहब में एक तीन और चार को येलो अलर्ट दिखाया गया गरच चमक के साथ बारिश कहीं कहीं हो सकती है हवा की स्पीड रहेगी तीस से चालिस किलो मेटर प्रतियावर और तरन तरन में एक और दो दोनों दिन मौसम ठीक रहेगा जबकि हुश्यारपुर में एक को येलो अलर्ट दिखाया गया है उसके बाद नावाज शहर में भी इसी परकार से दिखाया गया है कि तीनों ही दिन दो तारीख को छोड़के कपूर सला जलंदर में भी एक तीन और चार एपरिल को मौसम जो है बारिश भरा रहेगा उसके बाद बात करें फिरोद्पुर को भी ठीक रहेगा मगर तीन तारीख को तेज हमाय और बारिश आ सकती है फिर लुद्याना में भी इसी परकार एक तीन और चार एपरिल को मौसम जो है वो बारिश भरा रहेगा फिर बरनाला मांसा संगरूर इनमें एक और दो को कोई मौसम खराब नहीं है बिलकुल साफ रहेगा गड़े और गरच चमक पड़ सकते हैं और बारिश तेज आ सकती है इनी चारों जिलों में तो उसके बाद अगर हम देखें शिरी फतेगर सहब रूप नगर पटेयाला एसेस नगर में एक तीन और चार को मौसम जो है वो गरच चमक तेज हवाय चल सकती हैं तीस च किलो मेटर के हिसाब से इसी परकार हर्याना में अगर हम देखें तो पंचकूला अंबाला यमनानगर कुरक्षेत्रा में और कैथल में करनाल में दो तरीक को मौसम साफ रहेगा मगर एक और तीन और चार अप्रल को गरच चमक तेज हमाएं जिनकी गती होगी तीस से चालिस किलो मीटर यह चलेंगी और और व्रिष्टी कैथल में दिखाए गई है कुरक्षेत्रा में भी और करनाल में भी तीन तारीक के लिए उसके बाद अगर हम बात करते हैं तो महंदरगर रिवाडी जजर गुरूगराम मेवात पलवल फरीदाबाद रहतक सोनीपत पानीपत की तो इन में एक और दो और चार तारीक को मौसम बिल्कुल साफ रहेगा मगर तीन तारीक को येलो अलर्ट दिखाया गया है और व्रिष्टी पानीपत में भी हो सकती है सोनीपत में भी हो सकती है ऐसा मौसम बिभग का अनुमान है किसान भाइयों से नरोध है कि वो मौसम को ध्यान में रखके ही अपने खेती के काम करेंगे सभी को धेर सारी शुब काम नाएं नमस्कार